Welcome to all of you, this is Deepa Lohana and welcome to my channel, Studying with Deepa. तो बेटा, आज हों बिसकस करेंगे साइटो प्लाजम. What is साइटो प्लाजम? साइटो means सेल, प्लास means फ्लूट. तो मेटा, साइटो प्लाजम क्या है? साइटो का मतलब है सेल, प्लास means फ्लूट. तो सेल के अंदर जो फ्लूट है, उसे हम कहते हैं साइटो प्लाजम. तो फ्लूट उच इस प्रेसेल इंसाइट प्लाजम, तो अब इसकी दिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं. So, what is साइटो प्लाजम? Translucent, Pute Portion, Line between Plasma Membrane and Nucleus. Translucent क्या होता है? तो तीन ताइब के Materials होते हैं. Transparent, Translucent, Insulators. Transparent वो जिनसे लाईट बुजर जाती है. Translucent वो जिनसे थोड़कुछ माटिरियल से होते हैं, जिनसे लाईट बुजरती है. ना बुझरे तो और प्रांस्लूसन है इंस्टिक्ति को जिससे रिलकुल लाइफ ना बुझरे तीन थाइप के मटिरियल्स होते हैं अजुने सबस्टिक्परेर्ट्स जो लाइफी थी आपक तेन सहीं तो दिक जी सीजित पूरी लाइफ दुझ सिपना जो भुझे इंसुने क तो साइटो प्लासम होता कहां पर है प्लास्मा मेंब्रेन हैं न्यूक्लियस के बीच में साइटो प्लासम मेंब्रेन हैं साइटो प्लासम की दो पार्ट होते हैं कि किस से बनते हैं से बान आ हैं उसके बाद सार्टोप्लासम भुच बना हुआ है हम जैसे देखें कार्बु हइं तो हम कहते हैं यह बने हुए कार्बन है उसी करण Yum में वो तो बना किस्ट से ब्राइफ एक एक्वच अफला क्राइब एक घर नदक बना हुआ हुआ करिसम नोटे हैว आपका साइटोप्लासम करें जो किससे हुआ है युनित का है। जी सी इसे हुए है। साइटोपलासम क्या है। साइटोजोल पूर्शन होता है। साइक्स जो प्लासम की दो पार्ट एंट टो प्लासम पे बॉंटर आता है गोलते हैं जू पॉर्शन बोटें वेटा साइटोप्लाजम जो पार्ट से किके एक ग्रांट सबस्टेंट जो बेसिक सबस्टेंट से साइटोप्लासम बना हुआ है वो साइटोजोल है जिसमें 90% वोटर आका है 10% साहिं काते हैं और जो ग्रेडीूलर पोर्षीन है जो एंडोप्लासम है जि किस बना हुआ है जैसे वह से जैसे हमारा वह सबसेयर वृगन क्या है वह प्रूट करने के लिए जैसे बाड़ी को काम कराने कि लिए और्गन सिस्टम चाहिए इस तरह सेल को भी काम कराने के लिए एक अड़ चाहिए छीरी के औरिफ चाल नाहीं सेल के और नाम क्या है और डिए टो जो ए इसी में तो देख रहें साइटोब्लासम प्रूओट पॉर्शन को चैने। साउलिशन क्या है का साल्ट जो मिक्स्चर तिक के बडलेटब क्या है ? अब, solution क्या है? solute और solvent का mixture solution वो चीज है जिसमें आप किसी भी चीज को अलग-अलग इसनी का शेय कर सकते जैसे हम चाय बनाते हैं तो चाय बनने के बाद आप जीनी को, दूद को, चाय पती को, पानी को आप अलग नहीं कर सकते साइटोप्लासम में जो बॉटर होता है, वो क्या बनाता है? solution तो बॉटर मिलकर बॉटर किसी और सपोस्ट करें हमारे पास जो है साइटोप्लासम में प्रोटीन भी है, लिंपिट्स भी है समय ठीक है, तो वो प्रोटीन जो बॉटर से मिलेंगे तो एक solution में चाहेगा, तो इसी तरह में कहारा है कि साइटोप्लासम में 90% बॉटर है और वही बॉटर आपका solution बनाता है और सारी केमिकल्स हमारे घर में क्य स्टोप्लासम में जो भी में चीज तूपती है वो है तो और में चीज तूपती है वह है तो और जो भी मेटाबोलिक रियेक्शन्स क्या मैं जो जीज II है वह कटवलिक अगर कोई सिज बन ती है वह कहना अब एक वह ऐसी सिस्टम और चीज में लहें बन भी रहें तो क्या मैटामच मैं रहें तो इस एकतरा सैटॉपलास्चिंज और जगहraine जहां पर मैंट धी रिएक्शन होते हैं जैसे प्रोटीन बन गया, प्रोटीन तूट गया, इसी तरह ग्लाइकोलाइसिस, ग्लाइकोलाइसिस अब हम देखें, C6, बिटा देखें, अब ग्लुकोस जब आपका तूटता है, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, तब आपका क्या बढ़ता है, कार्बर डाय ओक्साइल एंड जब ऑक्सीजन ना हो, और ग्लुकोस तूट आए, तो वह क्या है, ग्लाइकोलाइसिस, ऑक्सीजन की मदल से ग्लुकोस आपका तूटता है, कार्बर डाय ओक्साइड, वो रेस्पारिशन आपकिया, आपके बढ़ाता है, जो आप खाना खाते हो, वो तूटता है, एनरजी मिलती है, वो रेस्पारिशन है, वेर ग्लुकोस, ग्लुकोस जब टूटता है, ग्लुकोस की कैटाबोलिसम से, टूटना बज़र कैटाबोलिसम, ग्लुकोस जब टूटता है, कार्बर डाय ओक्साइड, वो रेस्पारिशन है, तो वो है ग्लाइकोलाइसिस, जो रेस्पार साइटोप्लाजम क्या है साइटोप्लाजम क्या है एक ट्रांस कि उसे फ्ल्यूट है मतलब साइटोप्लाजम क्या है के तरहने में देखने है कि टो कIsत्य है प्लाजम ऑनुक्वासों के बीच प्लाजम क्या है, आउटद आ अनिमल से प्लांट से ऐसे निमल से प्लांट siya word प्लाजम आप्प्लाजम से लसाते सरें टी कि अवर है बिंघसी करें के बिन ऑडु खीडिन में से डी त यह को अप्लासब से इस का सटनी यूर्ग फिनपर है लुकी टिंट्र में बिन मसे थी होती वित कि embracing कि अंथन सब्सक्थन्स किया है मैं साइटोव तक ऐस अचे करने तो पार्ट से एक्तो प्लासम एक्तो पड़ासम में आपको यह मॉटर में साइडो जो भी बल्डिक रियक्शन से साइडो प्लासम में होते हैं जैसे प्रोटीन का बनना, glycolysis, जो भी और glycolysis के आए इंदर absence of oxygen, वक्रत के ने नेरोबिक ब्रेकदाउं और गलुकोस इस glycolysis, नेरोबिक ब्रेकदाउं और गलुकोस इस पाल रिशाडीरेशन, ठीके पेटा? तो यह हो गया आज का हमारा शॉपिक, अब जो डिफ्रेंट और वियर से वोंकर डिस्कस करेंगे उमीर हैं कि आपको यह समझ आ गया होगा So good night, take care, good night